हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में इस वीडियो में आज हम बताने वाले हैं इंडियन बाइश ट्राइविंग 3D गेम के निव अपडेट के बारे में तो आईए शुरू करते हैं इंडियन बैस्ट्राइविंग 3D गेम में न्यू मोडिफाइट थार को एड़ कर दिया गया है जिसकी पिक्स आप देख सकते हैं जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं कि न्यू मोडिफाइट थार दिखने में काफी ओसम लग रही है और इसका चीट कोड वही रहेगा जो कि पुरानी वाली थार का है क्यूंकि पुरानी वाली थार को रिप्लेस करके इस न्यू मोडिफाइट थार को एड़ किया जाएगा और अब बात कर लेते हैं कि इंडियन बैक्स ट्राइविंग 3D गेम में पिट्रोल पंप का निव अपडेट आएगा या फिर नहीं तो मैं आपको बता दूँ कि इंडियन बैक्स ट्राइविंग 3D गेम में पिट्रोल पंप को एड़ किया जाएगा अभी तक ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है लेकिन ये पिट्रोल पम्प आप सभी को रोहित गेमिंग स्टूडियो सर के दूसरे गेम इंडियन कार्स सिमिलेटर 3D गेम में देखने को मिलेगा जिसकी पिक्स आप देख सकते हैं जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं कि पिट्रोल पम्प दिखने में काफी ओसम लग रहा है और ये पिट्रोल पम्प पर अभी वर्ट चल रहा है और इसका अपडेट आप सभी को इस बार के आने वाले इंडियन कार सिमिलेटर 3D गेम में देखने को मिलेगा और अगर आप इस पिट्रोल पम्प को इंडियन बैक्स ट्राइविंग 3D गेम में भी एड़ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजेगा जिससे की हम इंडियन बैक्स ट्राइविंग 3D गेम के फ्यूचर अपडेट में इस पिट्रोल पम्प को एड़ कराने के लिए रोहित गेमिंग स्टूडियो सर से बात करेंगे और अगर आप सभी इंडियन बैक्स ट्राइविंग 3D गेम में कोई भी बैक या कार को एड़ कराना चाहते हैं तो उसका भी कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर कीजेगा जिससे की हम उस बाइक या कार को भी एड़ कराने के लिए रोहित गेमिंग स्टूडियो सर से बात करेंगे तो यह इतिमार याज के अपडेट वीडियो अच्छा लगा होथ वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे मिलते हैं अगली वीडियो में जै हिन